रिफ्रेश करने से कंप्यूटर के फास्ट हो जाता है, ऐसा बिल्कुल गलत है। अगर आप सोचते हैं रिफ्रेश करने से कंप्यूटर फास्ट हो जाता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। रिफ्रेश कब करते हैं? जब रिफ्रेश करना होता है, जब हम लोग कोई भी अगर फाइल्स यहाँ पर नहीं आ रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, तो फाइल का आइकॉन तो रिफ्रेश करने से वो आइकॉन दिखाई देने लगेगा, तो आप इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप कोई भी फाइल ट्रांसफ़र किए, उस फाइल को दिखाई नहीं दे रहा, तो उस टाइम में रिफ्रेश कीजिए, वो कितना परसेंट हुआ है वो दिखाएगा, कितना परसेंट जा रहा है वो दिखाएगा, बाकी कितना परसेंट ट्रांसफ़र हो रहा है वो सारी चीज़ यहाँ पर रिफ्रेश करने से आ जाता है। ठीक है, वो अपडेट होता है तुरंत, तो वो चीज़ अपडेट होता है, वो रिफ्रेश करने से कंप्यूटर फास्ट नहीं होता है। तो फास्ट अगर करना है तो आप किस तरीके से कंप्यूटर को फास्ट कर सकते हैं। कंप्यूटर को फास्ट करने के लिए आपको दो एक दो चीज़ करना पड़ेगा, उससे आपका कंप्यूटर फास्ट हो जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, थोड़ा सा फास्ट हो ही जाएगा। तो चलिए, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रन कमांड देना है। तो रन कमांड देने के लिए क्या करना है, आपको कीबोर्ड में आपको विंडोज़ बटन और आर बटन को प्रेस करना है। जैसे ही आप विंडोज़ आर बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपको एक पॉपअप निकल के आएगा जो रन कमांड का, देख सकते हैं इस तरीके का आएगा। यहाँ पर रिसेंट लिखना है, R E C E N T recent. उसके बाद यहाँ पर ओके करना है, लिखा ही है पहले से। यहाँ पर आपको इसको ऊपर खोल लेना है और यहाँ पर इस चीज़ को पहले सिलेक्ट करना है। जो भी डिलीट करना चाहते हैं आप उसमें डिलीट कर सकते हैं। इसमें ये भी पता लग सकता है जो भी आप यूज़ किए है रिसेंट में उस चीज़ यहाँ पर दिखाएगा। और इसको आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए पूरा और इसको डिलीट बटन दबाइएगा तो ये सिंपली डिलीट हो जाएगा। आप टेंशन मत लीजिएगा, ये आपका जो फाइल है उस फाइल से नहीं डिलीट होगा, ये जस्ट ऐसा कुछ नहीं है, इस ये जस्ट डेटा है आपको दिखा रहा है जो रिसेंट में आप क्या क्या चीज़ यूज़ किए हैं, तो ये डिलीट हो जाएगा नॉर्मल सा। और एक कमांड देना है आपको, रन कमांड फिर से ओपन करना है, यहाँ पर लिखना है टिम्प परसेंटेज देना है और यहाँ पर टिम्प लिखना है टी ई एम पी, और यहाँ पर फिर से परसेंटेज का सिंबल्स यहाँ पर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करते हैं यहाँ पर फाइल्स बहुत सारे ओपन हो जाता है। ये फाइल्स वो फाइल्स है जो, जो भी आप कंप्यूटर में इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, उसका डेटा थोड़ा-थोड़ा करके जो होता है वो यहाँ पर स्टोर होता रहता है। तो ये डेटा यहाँ पर स्टोर रहता है, बहुत सारे डेटा देख सकते हैं, तो बहुत सारे फाइल्स है जीबी में होगा। तो इस डेटा को आपको डिलीट कर देना है, तो ऑल सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर डिलीट बटन दबाइए, यहाँ पर एंटर ओके कीजिए, एंटर दबाइए तो डिलीट होना स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं कितना ज़्यादा फाइल है। उसके बाद यहाँ पर ट्राई अगेन दिखा रहा है, क्योंकि ये जो फाइल है ना, हम जो भी काम कर रहा है अभी उस फाइल का ये डेटा है, इसलिए ये डिलीट नहीं होगा। ठीक है, दो तीन फाइल रह जाएगा, बाकी सब डिलीट हो जाएगा। तो इस दोनों काम करने के वजह से आपका जो कंप्यूटर है फास्ट हो जाएगा। तो आप खुद ही देख सकते हैं, आप अभी परफॉर्मेंस देख सकते हैं जो कितना ज़्यादा फास्ट हो चुका है व कितना ज़्यादा फास्ट हुआ है। तो अगर फास्ट हुआ है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसा ही वीडियोस पाने के लिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।